Hello Friends, Welcome to CRS Classes Friends, हमने previous वीडियो में बात की थी Last Numbers की Last Numbers में हमने पराता 4-Digit Number and 5-Digit Number के बारे में आज हम बात करेंगे Indian Place Value System and International Place Value System के बारे में Indian Place Value System को 4 Columns में डिवाइड किया गया है Ones, Thousands, Lags and Croors Ones में 3 Columns आते हैं Ones, Tens, Hundred Thousand में 2, 1000, 10,000 Lags में 1,00, 10,000 And Croors, 1,00, 10,00 International Place Value System में 3 Columns आते हैं Ones, Thousands, Millions Ones को अगें 3 Columns में डिवाइड किया गया है Ones, Tens, Hundred Thousand को Thousand, Tens, Thousand, Hundred Thousand And Millions, Millions, Tens Millions and Hundred Millions Friend, अगर हम देखते हैं तो दोनों सिस्टम में Ones, Tens, Hundred, 1000, and 10,000 तो common है उसके बाद Indian Place Value System में 1 lakh आता है जबकि International Place Value System में 100,000 आता है तो हम कह सकते हैं तो आपको यहां तक समझ में आया होगा उसमें किस तरीके से कॉमा लगाते हैं Example 1 देखिए Suppose 9, 8, 7, 3, 4, 7 Number given है इसको हमें Indian Place Value System के according लिखना है तो first time कैसे लिखेंगे फिर thousand को column होता है thousand, ten thousand यहां लगाएंगे, फिर lakh, ten lakh को होता है, तो इसके धर लगाएंगे अब यहां कोई digit नहीं है, इसलिए हम lakh तक ही लगाएंगे, ठीक है अगर same number को हमें international place value system के साब से लिखना होता है, तो हम कैसे लिखेंगे international place value system में कैसे column होते हैं, once, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, million, ten million, hundred million इसमें हम कैसे लिखेंगे, seven, four, three, seven, eight, nine अब हमें पता है, international में तीन columns होते हैं, once, thousands, and millions तीनों को तीन, तीन column में डिवाइड किया गया है जिसे once को, once, tens, hundred में तो हम यहां कॉमा लगाएंगे thousand को, thousand, ten thousand, hundred thousand में तो हम यहां कॉमा लगाते हैं, अब यहां डिजिट नहीं है, इसलिए हम इसे यहीं छोड़ देंगे, ठीक है अब हम चलते हैं, अपनी exercise के तुरूट अब हम करेंगे exercise 1.1 Question 1, write the following numbers by placing commas according to Indian system Indian system के according हमें कॉमा लगाना है Question 1, a part 3, 8, 5, 4, 8 तो हम कैसे कॉमा लगाएंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000 ओके नो देखिए, F part 6, 9, 0, 3, 7, 8 फिर कैसे कॉमा लगाएंगे हम 1, 10, 100, 1000, 10,000, कॉमा लैग, 10, लैग, फिर उसके बाद कॉमा चीक है अब हम करेंगे I hope आपको समझ में आए होगा अब हम चलेंगे Question 2 पर Write the following numbers by placing commas according to the international system अब हमें international system के according कॉमा लगाना है देखिए 1st part 7, 3, 8, 5, 9 अब हम क्या करते हैं हर 3 डिजिट के बाद कॉमा लगाते हैं क्योंकि 1, 10, 100, 1000, 10,000 100,000, 1,000, 10,000, 100,000, तो हर 3 डिजिट के बाद हम कॉमा लगाते हैं 1, 10, 100, 1000, 10,000 100,000 होता तब कॉमा लगता ठीक है अब देखिए 9, 8, 8, 8, 4, 2, 5 इसने कैसे कॉमा लगाएंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000 कॉमा ठीक हैं यहाँ पर डिजिट नहीं है तो इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ठीक है नाव अब हम करेंगे कोश्चन नमबर 3 राइट दा फोलेंग निम्रेल्स इन वर्ड्स अकॉर्डिंग तो इंडियन सिस्टम 8, 3, 5, 3, 8 तब इसमें कैसे कॉमा लाएंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000 फिर हम इसको कैसे रीड करेंगे 83,538 देखिए मैं आपको यह करकर बताती है कोश्चन 3 एपार्ट 8, 3, 5, 3, 8 आप इसे कैसे लिखेंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 8, 3, 5, 3, 8 कॉमा कैसे लाएंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000 इसको अपको कैसे पढ़ेंगे 83,000 देखिए थाउजन का कॉलाम है तो 83,500, 3, 538 83,000, 538 इसी तरीके से अब हम करेंगे B पार्ट 5, 4, 8, 3, 0, 7 इसे हम कैसे लिखेंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000, 10,000, 10,000 7, 0, 3, 8, 4, 5 कॉमा कैसे लाएंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000, कॉमा अब हम इसको कैसे रिट करेंगे 5, 100,000, 100,000 किसे क्या पर आ रहा है 5, 100,000 पर आ रहा है 48,000 48,000 307 307 यहां तक आपको समझ में आओगा अब हम मूव करते हैं Q4 Q4 Write the following numerals in words according to international system International system के according लिखेंगे 1, 10, 100 हर 3 कॉलम के बाद कॉमा आता है 1, 10, 100 3 डिजिट के बाद कॉमा 1, 10, 100,000 10,000 100,000 तो हम इसे कैसे लिखेंगे 1, 100 52, 847 Right 152, 847 1, 10, 100, 100,000 1, 10, 100,000 1, 10, 100,000 1, 10, 100,000 अब इसे कैसे लिखेंगे 1, 10, 100, 100,000 50, 100,000 1, 10, 100,000 47 47 Okay friends Now Question 5 Write the following in numbers According to Indian system Now we will write Indian system according to Indian system 80,209 80,209 According to Indian system 80,209 See part 4,13,838 4,13,838 Okay friends Now We will move on Question 6 Write the following in numbers According to international system Now we will write international system according to Indian system 65,206 65,206 863,000 863,509 Now question number 7 How many thousands make 1 lakh? कितने thousands 1 lakh बनाते हैं? तो मैंने आपको बताया था 100,000 request to 1 lakh हमने बताया था न कि ये चीज़ सेम होती है 100,000 request to 1 lakh Again How many lakhs make 1,000 कितने lakh 1,000,000 मनाते हैं? तो 10 lakhs equals to 1,000,000 Friends I hope आपको ये समझ में आया होगा Friends अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी doubt है तो आप comment section में लिखके मुझे अपने doubts सोच सकते हैं अगर आपने मेरे चैनल को like, share and subscribe नहीं किया हो तो आप उसे like, share and subscribe कर सकते हैं Till then, thanks for watching